JALAUN गंगा के जलोढ़ मैदानों पर 4549 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला JALAUN JILA UTTAR PRADESH के प्रमुख ऐतिहासिक शहरों में से एक माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिले का नाम ऋषि जलवान के नाम पर रखा गया है, जो यहाँ प्राचीन काल में रहा करते थे। इस क्षेत्र का सबसे पुराना शासक ययाति था। पुराण व महाभारत में महान विजेता के रूप में इसका उल्लेख किया गया है। इस जिले के इतिहास बुंदेलखंड के इतिहास से मिलती है। आज भी यह शहर कई सारे राजाओं के उत्थान व पतन की गवाही देता है। इस क्षेत्र पर हर्षवर्धन द्वारा शासन किया गया है, जिसका उल्लेख प्रसिद्ध चीनी यात्री हेनसांग ने अपनी यात्रा वृत्ति में की है। सन 1857 की स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई में रानी लक्ष्मीबाई के आदेश पर नाना साहेब व तात्या टोपे ने अंग्रेजों के साथ डटकर मुकाबला किया था। ये घटनाएं मुख्य रूप से कालपी, ORAI और JALAUN में ही घटी थी। दोस्तों, JALAUN JILA के मुख्य नदी का नाम यमुना नदी व बेतवा नदी है। यमुना व बेतवा नदी के किनारे पर बसा JALAUN JILA UTTAR PRADESH की राजधानी लखनऊ से 290 किलोमीटर तथा देश की राजधानी यानी कि नई दिल्ली से 467 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। लगभग 4544 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला JALAUN JILA की कुल आबादी 16,89,000 है। इस 16,89,000 में 9,06,000 पुरुष तथा 7,83,000 महिलाएं मौजूद हैं। आवागमन के दृष्टिकोण से JALAUN JILA सड़क मार्ग, रेल मार्ग, हवाई मार्ग यानी कि तीनों मार्गों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। नंबर 1, रेल मार्ग। JALAUN JILA का मुख्य रेलवे स्टेशन का नाम ORAI रेलवे स्टेशन है। ORAI रेलवे स्टेशन का स्टेशन कोड ORAI है और ORAI रेलवे स्टेशन में 4 प्लेटफॉर्म तथा 5 ट्रैक मौजूद है। यह रेलवे स्टेशन कानपुर JHANSI लाइन पर स्थित है और नॉर्थ सेंट्रल रेलवे जोन के JHANSI डिवीजन के अंतर्गत आता है। ORAI रेलवे स्टेशन के माध्यम से Pune Lucknow express, Gorakhpur Yesvantpur express, Sabarmati express, Rapti Sagar express, Kushinagar express जैसी कई तमाम ट्रेनें इस रेलवे स्टेशन के माध्यम से होकर गुजरती हैं, जो आगे चलकर देश के बड़े बड़े शहरों के साथ जुड़ती है। नंबर 2, सड़क मार्ग। JALAUN JILA सड़क के मामले में UTTAR PRADESH व मध्य प्रदेश के विभिन्न शहरों के साथ अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। इस जिला के माध्यम से नेशनल हाईवे संख्या 25 गुजरती है, जो कि JHANSI व कानपुर को जोड़ती है। इसके अलावा JALAUN JILA का Jalaun bus stand, Orai bus stand, Jalaun roadways bus stand के माध्यम से UTTAR PRADESH के विभिन्न शहर जैसे JHANSI, लखनऊ, कानपुर, आगरा आदि शहरों के लिए UTTAR PRADESH परिवहन निगम द्वारा नियमित बस सेवा संचालित की जाती है। नंबर 3, हवाई मार्ग। वैसे तो JALAUN जिला में कोई भी हवाई मार्ग की सुविधा उपलब्ध नहीं है। JALAUN का सबसे निकट में स्थित एयरपोर्ट कानपुर का है, जो कि यहाँ से 106 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसके अलावा ग्वालियर का एयरपोर्ट 113 किलोमीटर तथा खजुराहो का एयरपोर्ट 158 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों, JALAUN जिला अपने खूबसूरत पर्यटक स्थलों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। JALAUN जिला में कई ऐसे घूमने के स्थान हैं जहां पर पर्यटक घूमकर आनंद उठा सकते हैं। आइए जानते हैं कि वो कौन से खास घूमने के स्थान है जो कि JALAUN जिला में मौजूद है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नंबर 1, रामपुरा का किला। रामपुरा का किला JALAUN का एक ऐतिहासिक स्थल है। यह किला JALAUN जिले में रामपुरा गांव में स्थित है। यह किला बहुत ही सुंदर है। इस किले को होटल में परिवर्तित कर दिया गया है, जिसमें इस किले के पर्यटकों को नहीं जाने दिया जाता। यहाँ पर आप चाहें तो रुक सकते हैं और इस किले को देख सकते हैं। इस किले के अंदर बहुत सारे प्राचीन वस्तु देखने को मिल जाएंगी जो राजा के द्वारा इस्तेमाल की जाती थी। इस किले के ऊपर चारों तरफ सुंदर दृश्य देखने को मिलता है। यहाँ पर बीहड़ क्षेत्र देखने से काफी अच्छा लगता है। आप रामपुरा जाकर इस किले के बाहरी किनारे को देख सकते हैं, क्योंकि किले के अंदर जाने की मनाही है। रामपुरा किला बाहर से चारों तरफ गड्ढे खोदे गए हैं। गड्ढे में पानी भी भरा हुआ है और प्राचीन समय में इन गड्ढों में मगरमच्छ व जहरीले सांप रखे जाते थे, जो कि इस किले की सुरक्षा के लिए की गई थी। आक्रमणकारी इसी किले के बाहरी किनारे से होकर प्रवेश करते थे, जिसकी वजह से इसमें पानी भर दिया जाता था। रामपुरा किला JALAUN के मुख्य पर्यटक स्थलों में से एक माना जाता है। नंबर 2, श्री भैरव जी मंदिर JALAUN. श्री भैरव जी मंदिर JALAUN शहर में रामपुरा जागीर में स्थित है। यह मंदिर JALAUN का धार्मिक स्थल है। यह मंदिर श्री भैरव बाबा को समर्पित है और यह मंदिर बीहड़ इलाके में स्थित है। इस मंदिर के थोड़ा दूरी पर ही पहुंच नदी बहती है। इस मंदिर के गर्भगृह में भैरव जी का बहुत ही सुंदर प्रतिमा दर्शन करने के लिए रखी गई है। यहाँ पर शिव भगवान के भी दर्शन करने को मिलते हैं। आप यहाँ पर घूमने के लिए आ सकते हैं। यहाँ आकर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। यहाँ पर आप आकर बहुत सारे प्राचीन मूर्तियों को भी देख सकते हैं। श्री भैरव जी मंदिर JALAUN जिला के मुख्य पर्यटक स्थलों में से एक माना जाता है। नंबर 3, राधा कृष्ण मंदिर JALAUN. श्री राधा कृष्ण मंदिर JALAUN शहर का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। यह मंदिर JALAUN जिले के ORAI में स्थित है। यह मंदिर ORAI में गल्ला मंडी के पास स्थित है और यह मंदिर बहुत ही खूबसूरत है। मंदिर में एक बगीचा बना है जिसमें बहुत ही रंग बिरंग के फूलें लगाई गई हैं। जो भी यहाँ पर आता है वो इस मंदिर के बगीचे में घूमना पसंद करता है। दोस्तों, श्री राधा कृष्ण मंदिर JALAUN जिले के मुख्य पर्यटक स्थलों में से एक माना जाता है। नंबर 5, बेरी वाले बाबा की मजार शरीफ JALAUN. बेरी वाले बाबा का मजार शरीफ JALAUN शहर का एक प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है। यह मुस्लिम धार्मिक स्थान है और यह मुस्लिम कम्युनिटी के लोग यहाँ पर आते हैं। वैसे इस मजार में सभी धर्म के लोग आते हैं, पर यह मजार JALAUN के आसपास के जिलों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। यहाँ पर जो भी मन्नतें मांगी जाती है वो पूरी होती है। बेरी वाले बाबा की मजार शरीफ JALAUN शहर के ORAI में स्थित है। ORAI रेलवे स्टेशन यहाँ से बहुत ही करीब में पड़ता है। अगर आप यहाँ पर जाना चाहते हैं तो आपको ORAI रेलवे स्टेशन जाना पड़ेगा। नंबर 6, CHARASHI GUMBADH. CHARASHI GUMBADH एक दीवार पाले आंगन के चौकोर 9 गुंबद वाली संरचना है, जिसके केंद्रीय गुंबद के नीचे 2 कब्र है। 15वीं या 16वीं शताब्दी के शुरुआत में इस गुंबद का निर्माण का अनुमान लगाया गया है। इस वास्तुकला को लोधी सुल्तान में से किसी एक सुल्तान का मकबरा माना जाता है। इसमें 84 मेहराबें मौजूद है, जिसका डिजाइन शतरंज के स्क्वायर रिक्त स्थान के विभाजित किया गया है। इस इमारत में 60 फीट ऊंची गुंबद है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। दोस्तों, इसके अलावा JALAUN जिला में और भी कई सारे खूबसूरत पर्यटक स्थल है, जिसकी व्याख्या एक वीडियो में करना संभव नहीं है। दोस्तों, JALAUN जिला अपने कई सारे पड़ोसी जिलों के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है, जिसमें कानपुर देहात जिला, औरैया जिला, हमीरपुर जिला और JHANSI जिला। अगर शिक्षा की बात करें तो JALAUN जिला की शिक्षा व्यवस्था उतना तो अच्छा नहीं है। UTTAR PRADESH के सबसे पिछड़े इलाकों में JALAUN जिला भी शामिल है। यहाँ के कुछ महत्वपूर्ण स्कूल व कॉलेज के नाम लक्ष्मी चरण हम्बल महाविद्यालय, कैलाशी देवी श्रवण कुमारी महाविद्यालय, सेठ वीरेंद्र कुमार महाविद्यालय, श्री गंगाराम वंशीधर महाविद्यालय, आदर्श संस्कृत महाविद्यालय, ये सभी महाविद्यालय इसी JALAUN जिला में मौजूद हैं। दोस्तों, UTTAR PRADESH राज्य में स्थित JALAUN जिला के बारे में आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट कर कर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।